हेलो बेटा, ये क्वेश्चन हमें दिया हुआ है बेटा, इसको सॉल्व करते समय हम प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करते हैं बेटा, अदरवाइज ये थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा। हमारे पास प्रॉपर्टी है बेटा N C R equal to N C N minus R, ये प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो आप इसको लगा दीजिए N C eight equal to N C N minus two बेटा, ठीक है। ये वाली प्रॉपर्टी हमने लगा दी यहाँ पे, और अब ये हो जाएगा बेटा, आ, क्योंकि एन दोनों ऊपर सेम है तो ये नीचे भी, अगर ये दोनों इक्वल है तो इसका मतलब ये दोनों क्वांटिटी यानी ये और ये दोनों सेम ही होंगे, यानी eight equal to N minus two, और इसका मतलब एन की वैल्यू टेन आ गई बेटा, ठीक है। आप इसको सब्सटीट्यूट करके भी देख सकते हो बेटा, ठीक है। फर्दर भी दे रखा है मैं कि एन सी टू की वैल्यू निकालो तो वो तो आसान ही हो जाएगा, क्योंकि एन की वैल्यू हमारे पास टेन आ गई, टेन सी टू यानी ten by two, nine by one यानी फोर्टी फाइव, ये आंसर है बेटा। देखो बेटा ये क्वेश्चन दिया हुआ है हमें बेटा, अब इसको पहले इसको, इसको खोलें, ठीक है। ये हमें क्या दिया हुआ है बेटा, इसको खोलें हम तो क्या हो जाएगा two n by three, shortcut से खोला हमने, two n minus one upon two, two n minus two upon one बेटा, ठीक है। इसके नीचे एन बाई टू को कैसे खोलें बेटा, n by two N C two को n by two into n minus one upon one, और ये दे रखा हमें बेटा ट्वेल्व अपॉन वन, ठीक है, क्लियर है। अब बेटा देखो, अब ये नीचे वाले को उल्टा कर देंगे ना, ठीक है, तो अब हमारे पास क्या हो जाएगा बेटा, यहां देखो two n upon three, two n minus one upon two, इसमें से टू कॉमन ले लेते हैं बेटा, टू एन माइनस वन, ठीक है, अपॉन वन, और नीचे वाला क्या है बेटा, ये वाला, ये उल्टा हो जाएगा, यानी ये आपके पास टू ऊपर और नीचे हो जाएगा बेटा n into n minus one, ये हो जाएगा, और ये इक्वल टू है हमारे पास ट्वेल्व रेशियो वन बेटा, ठीक है, क्लियर है। अब देखो बेटा यहां पे देखो क्या क्या कर सकते हैं, टू से टू कट गया बेटा, एन माइनस वन से एन माइनस वन भी कट जाएगा, इस एन से ये एन भी कट जाएगा बेटा, ठीक है, और क्या रह गया, ये टू से ए ये कट जाएगा बेटा, सिक्स हो गया, इस टू से ये भी कट जाएगा, ये थ्री हो गया, ठीक है। यानी अब हमारे पास क्या रह गया यहाँ पे two n minus one upon three रह गया बेटा इधर, ठीक है। यहां पे लिखते हैं इसको, हमारे पास रह गया बेटा two n minus one upon three और उधर की साइड भी हमारे पास थ्री, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ये आपको आता ही होगा two n minus one equal to nine, यानी two n equal to ten, यानी एन की वैल्यू बेटा टेन बाई टू, यानी फाइव आंसर। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत आसान था। ठीक है बेटा, क्लियर है। ये क्वेश्चन दे रखा है बेटा, ये क्वेश्चन दे रखा है, ये भी आसान है बेटा। आप इसको खोलिए पहले, two n upon three, two n minus one upon two, two n minus two upon one, ये खुल गया बेटा, है। और ये अपॉन एन सी थ्री भी खोलो बेटा, n by three, n minus one upon two, n minus two upon two, one, n minus two, ये ऐसे डिक्रीजिंग में होता है। ठीक है, अब ये इक्वल टू हमें दे रखा है बेटा इलेवन बाई वन। ठीक है, अब आ, इसको फर्दर सॉल्व करते हैं बेटा। ये हो जाएगा हमारे पास टू एन बाई थ्री, ये हो जाएगा two n minus one upon two बेटा, और यहां से एक टू कॉमन ले लेते हैं बेटा, two n minus one upon one, और ये अपोजिट करने हैं, यानी इसको हमें आ, उल्टा कर देना है, यानी टू इंटू थ्री ऊपर चला गया बेटा, और नीचे हो जाएगा n, n minus one, n minus two, eleven by one. ठीक है बेटा, अब सिंप्लीफाई कर देते हैं इसको। टू थ्री, ये टू थ्री तो कट गया बेटा, ठीक है, एन भी कट जाएगा, ये एन भी कट गया, एन माइनस वन भी कट जाएगा बेटा, बिल्कुल कट गया। ठीक है बेटा, अब हमारे पास यहां पे क्या रह गया बेटा, यहां पे हमारे पास है फोर, यहां पे आ, इसको आ, रब करके थोड़ा लिख देता हूं, या यहां पे स्पेस है हमारे पास, यहां पे लिख देते हैं बेटा। इधर की साइड है हमारे पास बेटा four two n minus one, और हमारे पास रह गया एन माइनस टू, नीचे है n minus two equal to eleven by one. ठीक है, ये हमारे पास four, two n minus one और नीचे एन माइनस टू ही रह गया था, तो ये हो गया बेटा। अब इसको फर्दर सॉल्व करो बेटा, ये हो जाएगा eight n minus four equal to eleven n minus twenty two. ठीक है, अब ट्वेंटी टू को बेशक आप इधर को ले आओ बेटा, ठीक है, ट्वेंटी टू को जब हम इधर को ले आए तो ट्वेंटी टू में से फोर माइनस होंगे तो यानी एटीन, और ये हमारे पास बेटा एट एन इधर को चला जाएगा, that is your three n, यानी three n equal to eighteen, यानी बेटा एन की वैल्यू हमारे पास एटीन बाई थ्री यानी सिक्स। ठीक है बेटा, यानी एन की वैल्यू सिक्स हो जाएगी। ठीक है, बहुत आसान है। देखो बेटा, कोई भी क्वेश्चन करना हो आपको पहले थ्योरी बहुत क्लियर होनी चाहिए। ठीक है, चलो।
बेटा हमारे पास सर्कल है और 21 पॉइंट्स हैं। अगला क्वेश्चन हमें दे रखा है बेटा कि हमारे पास सर्कल है और 21 हमारे पास पॉइंट्स हैं, 21 हमारे पास पॉइंट्स हैं बेटा, ठीक है, सर्कल में, ठीक है। तो सर्कल होगा हमारे पास और किसी भी दो पॉइंट को जोड़ने से बेटा कॉर्ड बन जाएगी, है ना, ठीक है। यानी हमें क्या करना है, 21 पॉइंट में से दो पॉइंट का सिलेक्शन करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे बेटा, 21 सी टू, ये आंसर हुआ, है ना, क्योंकि हमें दो पॉइंट जोड़ने हैं। अब प-, पहले मैं ये पॉइंट लूं या ये पॉइंट लूं, ये इसमें मैटर नहीं करेगा। अगर मैं ए बी भी लूं और बी ए भी लूं तो भाई कॉर्ड तो एक ही होगी। तो यहां पे हम सिलेक्शन करेंगे, कॉम्बिनेशन करेंगे, ठीक है। तो यानी 21 सी टू आंसर आ जाएगा बेटा 21 बाई टू, ट्वेंटी बाई वन, और ये हो जाएगा, आ, 210, यानी 210 कॉर्ड्स टोटल आपके बन जाएंगे, ठीक है बेटा। चलो ये भी आसान था, है ना। देखो बेटा ये क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है बेटा कि हमारे पास कोई टीम है जिसमें 5 बॉयज है और, अ, 4 गर्ल्स है, ठीक है। आपको, आपको एक टीम बनानी है बेटा, वो टीम में क्या होनी चाहिए बेटा, 3 बॉयज और 3 गर्ल्स होनी चाहिए, ठीक है। हमारे पास अवेलेबल बंदे ही इतने हैं, 5 बॉयज एंड 4 गर्ल्स, ठीक है। आपका काम तभी बनेगा ना जब आप दोनों, ये दोनों चीज करनी है आपको, ठीक है। तो 3 बॉयज को आप कैसे सेलेक्ट कर सकते हो बेटा, 5 में से फाइव सी थ्री से, है ना। और बॉयज को कै-, अ, गर्ल्स को कैसे सेलेक्ट कर सकते हो, फोर सी थ्री से। और काम आपका तभी बनेगा, तभी बनेगा जब ये दोनों सिलेक्शन होगा, इसलिए मल्टीप्लीकेशन बेटा, ये टोटल नंबर ऑफ वेज हो गया, ठीक है। यानी five by three, four by two, three by one, अगला हो जाएगा ये बेटा 4 ही हो जाएगा, है ना, 4 वो कट कुटा के फोर बाई वन ही हो जाएगा, क्योंकि ये, अ, N C R equal to N C N minus R वाली प्रॉपर्टी मैंने यहाँ पे लगा दी है, ठीक है। तो, अ, ये आसान है, 3 से 3 कट जाएगा बेटा, 2 से ये कट जाएगा, पांच दूना दस, यानी 40 वेज हो जाएंगे बेटा, ठीक है। चलो।